इस्थापत तेकला नागर सैली में 189 पृटचाई का नो और श्रंग वाला विश्व का यह एक एकलोता मंदिर है यहाँ पर हम सब की सोच खतम हो जाती है वहाँ से भगवन्त की सोच चालिव होती है बड़े बाबा की भब मूर्दी के लिए विश्व का एक सबसे बड़ा ज इतने भब मंदर की परिकल्पना इतना कुछ सोच ही नहीं सकता दस रियक्टर तक ती प्रता का भी हुकम पाएगा तो बड़े बाबा के मंदर को कोई भी हानी कोई भी छती कुछ भी नहीं होगा मूर्ती सिप्ट करने का मुख कारण यह था क्योंकि हमें मूर्ती की रक्ष अर्मान किया और उसी दिन बड़े बाबा मंदर निर्माड कार पे इस्टी लग गया बड़े बाबा एक ऐसा शब्द जिसे सुनकर हम सबकी इस्मरतियों में आ जाते हैं कुंडलपुर के बड़े बाबा देवादी देव श्री आदिनात भगवान आज मैं कुंडलपुर की धरा से पुन्योदे विद्या संग से अंकेज जैन मित्रा आप सभी का स्वागत कलता हूँ आज हम बात करेंगे कुंडलपुर निर्मार कमेटी के इंजिनियर श्री गौरव जैन जी से जो की कमेटी के पदादिकारी हैं और उनसे हम जानेंगे कुंडलपुर से जुड़ी ऐसी कई सारी बातों को जो की काफी विवाद में रही है कैसे मंदर का निर्मान हो रहा है बड़े बाबा को कैसे यहां इस्तान तरित किया गया कैसे कोर्ट में केसिस लगे क्या उन केसिस का निवारन हुआ उसके बाद में आचारी श्री विद्या सागर जी महराज की क्या परिकल्पना इस पूरे भवे जनाले के लिए रही कैसे यह मंदर विश्व का सबसे बड़ा जैन मंदर है ऐसे कई सारे सवालों का जवाब हम जानेंगे गौरफ जी जह जिनन मैं आपसे यह पूछना चाहता हूँ कि बड़े बाबा इस नए मंदर में विराजमान है और बड़े बाबा इससे पहले बाहर एक दूसे मंदर में विराजमान थे तो ये आचारे श्री के मन में पहली बार ये बात कैसे आई कि मूर्ती को एक उच्छासन पर विराजमान करना है, क्या कारण रहे है, क्रपया बताईए अंकित विया आपको जहिश्रेंद, सबसे सरपर्थम अचार स्री नें 1999 में सोचा कि बड़े बाबा के मंदिर को एक भव्य स्वरूप दिया जाए, उसका मुख कारण यह था कि जो पुराना बड़े बाबा का मंदिर बना हुआ था, वो चूनेक से और इड से बना हुआ था, 1999 में जब भूकंप आया, जवलपुर के आसपास अपना जौन फोर छेतर में आता है यह भूकंप के छेतर में, जब भूकंप आया तो बड़े बाबा के पुराने मंदिर में बहुत सारी जगए, कई जगए दरारें आ गई थी, और गर्व गर्य भी कई जगए से डेमेज ह गया था, तो उस समय वीके कासलीवाल साप थे, भूगर्व सास्त्री थे, जियोलोजिस्टी भी थे, तो उन्होंने गुरुदेओ के चरणों में आया और गुरुदेओ से कहा कि बड़े बाबा की मूर्ती को सुरक्षत करना अब अत्यनता अवश्यक है, यदि हम इस मूर् गुरुदेओ को तत्यों की रक्षा करनी थी, एधी मूर्ती भविस्ट में भूकम पाने पर ओवर्टर्ण हो जाती और छटी हो जाती मूर्ती की एक बहुत बड़ी नुकसान हो जाता, मतलब मंदिर या मूर्ती में से किसी एक को चुनना था, क्योंकि भविस्ट में किसी नहीं नहीं देखा आने वाले समय में कौन सा कित्ती भविस्ट का भूकम पा जाता, और भूकम में अधी मूर्ती ओवर्टर्ण हो जाके गिर जाती, तो मूर्ती तूट जाती, तो मूर्ती की रक्षा करने के लिए, गुरुदेओ ने यही महा प्रशाद, एक महा मंदर, तो बहुत समय से एक भ्रांती थी, क्योंकि लोगों के मन में यही बात आती थी, कि बड़े बाबा का जब पहले से मंदल था, तो उनको दूसी जगे क्यों विराजमान किया गया, साथी साथी यह बाते आती है, कि इतना बड़ा जिनाले बनाने की क्या आवश्यक्ता थी, तो मैं आपसे एकला प्रशन यही जानना चाहूंगा, कि ठीक है, आपने कारण बताया कि भूकम के कारण सुरक्षा की दस्टी से हमने बड़े बाबा को यहां उच्छासन पर विराजमान किया, साथी आप हमारे दर्शकों को यह भी बताएं, कि इतना भवे जिनाले कैसे कैसे इसकी परिकल्पना हुई, और इतना भवे जिनाले की जिसके बारे में यह कहा जा रहा है, कि यह विश्व के सबसे बड़े जहन मंदरों में से एक है, इसके बारे में भी मैं आपसे आगे चल्चा करूँगा, पहले आप हमें यह बताएं कि इतने भवे जिनाले की पर जिनाले एंसा बने, इस्थापत्यकला नागर सैली का जिनाले बने, ऐसी गुरुदेव ने कलपना करी थी, और मुर्ति की उचाई, उसकी चोड़ाई, उसकी भबता, उसकी आकर्शन, इन सारी चीजों को देखते हूए गुरुदेव ने कलपना करी, कि ये बड़े बाबा, के लिए छोटा है ज़ी देखा जाए तो इससे भी भब मंदर की भी परिकलपना गुरूदेव ने करी थी लेकिन ये मंदर का जो सिल्फ होता है ये इस्थापत्तिकला नागर सैली चार प्रकार की सैलियां होती है जो अपना ये मंदर निर्माड हुआ है इस्थापत्तिकला नागर सैली में बना है मूर्ती की उचाई की हिसाप से उसके वास्तु के हिसाप से सारे मंदपों के मापांक तै होते हैं जैसे बड़े बाबा की मूर्ती की उचाई करी बारा फिट उची है और बारा फिट लगवग चोड़ी है और दो फिट इसकी ठिकनेस है बड़े मू ढारत होती है तो बड़े वाबा के मुख गर्वग्रै की जो साइज है उसका मापांक है वो 27 फित तीनच वाई 27 फित तीनिच का बड़े वाबा का घर्वग्रै है बड़े बाबा के गर्वगरे के मुख सिकर की उचाई एक सो नवासी फिट है मैं आपको बता दू कि विश्व में काफी मंदर दरवट सैली में भी बने हुए जिनकी उचाई बड़े बाबा मंदर की उचाई से जादा होगी लेकिन इस्थापत्यकला नागर सैली में एक सो नवासी फिट हुचाई का नो और श्रंगवाला विश्व का यह एक एकलोता मंदर है इसके गर्वगरे की दीवार की मुटाई 27-27 फिट मौटी है यहाँ पर कई स्ट्रेक्चर कंसल्टेंट और जियोलोजिस्ट और आर्कोलोजिस्टों ने भोला है कि यदि दस रियक्टर तक ती बरता का भी हुकम पाएगा तो बड़े बाबा के मंदर को कोई भी हानी, कोई भी छटी, कुछ भी नहीं होगा गौरव जी मैं यह जाना चाहता हूँ कि ऐसा सुनने में आता है पहले तो बड़े बाबा का मंदर जो था वो इस मंदर की तुलना में काफी छोटा था फिर उसके बाद में इतना भवे जिनाले बना पर अभी भी लोगों के मन में यह प्रशन आता है लोग यह कहते हैं कि इतना बड़े जिनाले होने के बावजूद भी बड़े बाबा के मन में जो आस्था है वो तो लोगों की पूरी विश्ववर में है वो कोई एक नगरी तक नहीं है वो कोई एक देश तक नहीं है जब कमेटी बड़ा बना ही रही थी तो इससे भी और बड़ा क्यों नहीं बनाया ये आपने जो प्रश्न किया है ये बड़े बाबा मंदिर की जो आर्किटेक्ट्चल डिजाइन है ये किसी एक आर्किटेक्ट के हाथ में नहीं होती किसी भी मंदर की डिजाइन उसके मुख गर्वग्राय के मुख मूल नायक भगवान की मूर्ती की उचाई उसकी चोड़ाई के आधार पे सारी चीज़े निर्धारित होती है जैसे बड़े वावा मंदर की मूर्ती की उचाई 12 फिट है तो इसमें आर्केटेक्ट जो सास्त्रों का उपए सौंपुरा समुदा है पूरे विश्व में बहुत कम सौंपुरा के बंधु बचे हुए हैं वो सौंपुरा समुदा है जो ये सारे विश्व में नागर सैली थापत्तिकला की मंदर की डिजाइन करता है तो बड़े वावा मंदर की जो गर्वग्रे की साइस जो फिक्स होती है वो मूर्ती की उचाई के आधार पे होती है बड़े वावा मंदर के सिखर की उचाई भी उसी के आधार पे निरधारित होती है इसमें सिल्परत्नाकर अर्किटेक्ट्ल नागर सैली का ये प्रशाद मंदन सास्त्रे ये सास्त्र कोई अभी कि नीए, ये हजारों हजारों वर्स प्राचीन सास्त्रें जो अपने आचारियों ने लिखे हुए हैं, इनके तामर पत्र पे, छालों पे, इनके सारे मानचित्र बने हुए हैं, उन जो रीजन है नौर्थ रीजन है द्रविड सैली साउथ में उपयोग होती है नागर सैली का प्रियोग अपने नौर्थ रीजन में जादा किया जाता है गौरफ जी हमारे शुरोताओं को आप बताएं कि अभी थोड़ी देर पहले आपने चल्चा की कि ये विश्व का सबसे बड़ा जैन मंदर है तो ये बात मन में आती है कि विश्व का सबसे बड़ा जैन मंदर हमने तो सुना है और भी जगे कई सारे मंदर है तो किस तरीके से ये विश्व का सबसे जन मंदर आप कह रहे हैं अंकित जी कुंडल पूर बड़े वावा का मंदर विश्व का सबसे बड़ा मंदर है ये बिलकुल सही बात है लेकिन मंदर बड़ा होने के कई मानक होते हैं सबसे प्रतम तो ये स्थापत तकला नागर सैली का सबसे बड़ा मं गौरव जी मैं यह जानना चाहता हूं कि इतने भव्य जिनाले की परिकल्पना किसकी थी क्या कोई आर्किटेक्ट हैं जिनोंने इस पूरी परिकल्पना में अपना दमाग लगाया या कोई और सक्सियाद है हमारे तो आर्किटेक्ट हमारे अचार भगवंत श्री विद्यसागर महराजी हैं और ये ना कोई आर्किटेक्ट ना कोई वास्तुवेद ना कोई कंसल्टेंट इतने भब मंदर की परिकलपना इतना कुछ सोच ही नहीं सकता जहां पर हम सब की सोच खतम हो जाती है वहां से भ स्थी बड़े बाबा मंदर के आप अभी बरतमान में कोली मंडप वाले एरिया में खड़े हुएया हैं कोली מंडप में विखने पिलड़ों में जितने ही आपने जहना आगम में जितने आजार हुए už चार भीर वीर शागर जी उन सारी आचारियों की मूर्थियां बनाई गई हैं महराज जी अहार ले रहे हैं महराज जी स्वाध्या कर रहे हैं सामाय कर रहे हैं अहार चरिया के लिए निकल रहे हैं ऐसी सारी मूर्तियां कोली मंडप में बनाई गई हैं स्री बड़ेवाव मंदर के कोली मंडप के बाद आप गुड़ मंडप में हैं गुड़ मंड इस देलवाडा मंदर के दिवरानी जठानी के गोखले के समान समतुल यहां मूर्थिया है जिसमें गज का समूह भी नीचे की लेयरों में है मंदर के अभी बरतमान में गुड मंडप में है जिसकी साइस 54,99 वाई चंगन फित नो एंच है यहां से खड़े होके बड़ेवावा की मूर्थि के दर्शन होते हैं बड़ेवावा मंदर के गुड मंडप में करीब 25 पिलर्स हैं इन पिलर्स पे ऐसे नत्तंगनाओं की देव देवताओं की विभिन मुद्राओं में बहुत संदर संदर मूर्तियां पिलरों में गड़ाई करके बनाई गई हैं। स्री बड़े वावा मंदर के अभी आपन नत्मंडब वाले एस्थान पर हैं। नत्मंडब की साइच चवणफिट नौइंच वाई चवणफिट नौइंच है। इसमें 64 पिलर से एक एक पिलर चवदा चवदा पार्ट में बनाए गया है। पिलर में नीचे खरसल से ठेकी से भेंटा सरा कांटा सरा के आधार पर यह पूरे पिलर का निरमाड़ हुआ है। इसके भेंटा सरा के पत्थर की साइच उस्थिपोर वाई 64 वाई 64 पिट वाई 8 पिट का पत्थर है। इतने भब डॉम, 54 फिट 9 इंच के ब्यास के डॉम जिसमें करीब करीब 1200 पत्थरों का यह सल मेर के पत्थरों का उप्यूप किया गया है। 1200 पत्थरों से इंटर लॉकिंग करके मेल फीमेल नर्मादा बनाके इस सारे डॉम की चवूदा लेयर पर यह फूरा डॉम तैयार किया गया है। इतना बडा डॉम हम लोगों नहीं अभी ना कहीं किताबों में ना किसी मंदर के ना विस्टो के किसी मंदरों में इतना भब डॉम नहीं दे। स्री वड़ेवाबा मंदिर के अभी अपन पश्यम दिशा वाले मंदिर में है पश्यम दिशा वाले मंदिर के गुड मंड़प में तरकाल चौवीशी ऑड़वेडिया है जो जैसल मेरे के मूल सागर पत्तर से तैयार करी गए विराज्मान हों गए और इस मंडप की साइज च तालिस पिट तीन इंच वाई एक तालिस पिट तीन इंच है एक तालिस पिट तीन इंच का भब डॉम जो 344 पत्थों से बनाया गया है इंटर लॉकिंग करके इसकी संदरता इसको और बढ़ाती है पूरे गुड़मंडप के फ्लोर में फ्लोर का मकराना का वाइट मार्वल 40 सेमें थिकनेस का लगाया जाएगा बड़े वावा मंदर में कुल 16 दरवज्जे हैं सोला दरवज्जों की हर दरवज्जे को इचाही लगवा अठारा फिट तो इंच हाइट और आट फिट नौ इंच चोड़ाई है दो दो पल्लों की दरवज्जे हैं ये सारे दरवज्ज से सीसम से बनाया जा रहा है सीसम की लकड़ी से और ये सब बड़ज्जों का निर्माल बारड मेर में किया जा रहा है स्री बड़े वावा मंदर के अभी हम पूर विद्षा के गुड़ो मंडप में हैं गुड़ो मंडप में 41 पर 13 इंच वा 41 पर 13 इंच का ये गर्वग्रह है इस गर्वग्रह में तरकाल 24 इंच की आठ वेदियों में बरतमान काल के 24 भगवान जी यहां बराजमान करे जाएंगे बड़े वावा मंदर के पूर विद्षा की औरपन हैं और पूर विद्षा में ये सी पार्ट मंड़ोवर है पूरा और ये 18 इंच की चौकी डॉम है जो मंदर को दो तरफ चौकी बनाए गई हैं पूर विद्षा की मंदर में दो चौकी और पश्चम द्षा की मंदर में 18 इंच की दो चौकी हैं जो मंदर के प्रवेश ज़ारगी कहते हैं पूर्व दिसा में पश्यम दिसा में नत्मंड़क की चौकी पिलर्स हैं वहां पर हम खड़ेगी हैं यह पिलर्स इनकी साइज बहुत मौटी है ठेकनेस बहुत मौटी है और आप देख सकते हैं जो कुंदलपुर में किसी की पत्र में आप गढ़ाई की गहराई देखेंगे कुंदलपुर में जो मुख आकरशन का केंडर है वो है कुंदलपुर के पत्रों की नकासी की बारी की महींता उनकी गहराई दपट गुलाई कार्विंग इसको बोलते हैं यह बहुत ही आफर करते हैं स्री बड़े बावा मंदर निर्माला आप देख रहा हैं बहुत भब्विता से निर्मालकार की ब्रगती से चल रहा है स्री बड़ेवाव मंदर में वर्ष दो हजार सूला से नरंतर करीब बारा सो कारीगर मकराना के बयाना सुरूब गन्हिंडोन रोदावल पिंडवाडा की काररत हैं और यहां फिटिंग में करीब करीब 300 कारीगर और गड़ाई के कारीगर में करीब करीब 1000 कारीगर यहां पर कारीगर रहते हैं पुल मिलाकर कितने कारीगर लोकल के कारीगर करीब जो जुड़ाई पत्थर की जुड़ाई और खंडे का जो लोकल का काम होता है लोकल के हमाय कारिया रोग्षाई में जो लगी रहते हैं ऐसे करीब 300 लोग हैं तो अधि पूरे पुन्डलपुर में देखें तो वर्स 2016 से अभी तक कोविट के समय कुछ कम हुए थे लगवग 2,000 लोगों हमेशा कारियरत रहते हैं प्रिजेंट में बड़ेवाव मंदर में 15 हाइड्रा और 5-50 टन की क्रेहने वो करीब 20 एक्टर दो वायर सा मसीन और 84 इंच विलेट की 7 कटर मसीन लगाता 24 हिंटे काम करती बड़ेवाव मंदर की फिटिंग का कार्य अभी सोगे 6 बज़े तक किया जारा नहीं तो जनर्नल रात के 12 बगज तक फिटिंग के कार में लोग 300 कारीगर कार रहते हैं श्रीवड़ेवाव मंदर के जश्ट सामने सहस्त्रकूड जिनालय का निर्मार की जारा है एसा सहस्तकूट की गड़ाई और नकासी बहुत ही महीन है इसमें छे लेयर में आश्योथर, नर्थर, ग्रास ऐसी सारी लेयरों से निर्माड हो रहा है अभी पर्थमतल छज्जे तक निर्माड हो गया है जनवरी अंतर तक सहस्तकूट निर्माड कूल हो जाएगा बहुत ही जल्द ऐसा सुनने में आ रहा है कि यहां छोटे बाबा के चरेन पढ़ने वाले हैं तो मैं गौरब भाई से जानना चाहूंगा कि बड़े बाबा तो इस भवे मंदिर में विराजमान हो गए इतना भवे मंदिर का निर्माड हो रहा है कई दर्शुक यह जानना चा हमस्ता कभी शेक करने का अवसर मिलेगा गौरा भाई इस संका को दूर करें इस संका का समाधान तो अशार भगवंत विद्या सागारी कर सकते हैं 2016 में निर्माड कमेटी प्रवंदकार कारणी कमेटी ने कुंडलपुर के सब लोग गुरुदेओं के पास थे तो गुरुवर के सामने संकल्प लिया था निर्माड कमेटी ने कि वर्ष 2021 में हम मंदिर पून कर गुरुवर के ससंग सानिद में गुरुवर के संग के समस्त आरिकाव भ्रहमचानी बेहनों भाईयजी लोगों के सानिद में एक भब पंच कल्याणा प्राण प्रतिष्टा गजरत महोस्ताव महामस्त का विशेख हो ऐसी भावना भाई थी तो वर्ष 2021 का लक्ष लिया था अंत का और लगवग लगवग मंद निर्माण कून हो चुका है दस से पंदरा पर्षेंट फिनिशिंग का काम और कुछ फिटिंग का काम रह गया है गुरूवर के सानिद में कई बार अभी कमेटी लगातार जा रही है और गुरूवर से आसीरवाद ले रही है कि गुरूवर आपके सानिद में भब पंच कल्याणा खो गुरूदियों न आपका बहुत बहुत धन्यवाद गौरफ जी ने आपको मंदिर निर्माड से जुड़ी हुई काफी चीज़े बताई आपको मंदिर निर्माड के अलावा कई सारे ऐसे सवालों के बारे में बताया कि जो कई समय से उठते हुए आ रहे थे कि मंदिर का निर्माड क्यों किया जा रहा है, मूलती को चासन पर स्थान नांतरित क्यों किया गया, कितने सारे केसिस कोर्ट में चल रहे थे, वगेरा वगेरा, कई सारी समस्या है थी, हम तो बड़े बाबा के चड़नों में नमुस्तु निवेदित करकर, आचार भगवन श्री विद्या सागल जी माहराज के चड़नों में नमुस्तु निवेदित करकर, यही प्रात्ना रखते हैं कि बड़े बाबा का मंदिर जल से जल पूर्णता की ओर जाए, पूर्ण हो जाए, और जल्दी हमें भव्वे पंचकल न्याणक और महामस्तक अभिशेक करने का अवसर्व मिले. झाल